नमस्कार दोस्तों, RAJESH AYURVEDIC TIPS चैनल पर आपका स्वागत है। इन पत्तियों को लगभग सभी लोग जानते और पहचानते हैं। ये सहजन पेड़ की पत्तियाँ हैं। सहजन के पेड़ में दुर्लभ औषधि गुण होते हैं। इन पत्तियों में बहुत से बेहतरीन पोषक तत्व होते हैं और इनमें इतने ज़्यादा पोषक तत्व पोषक तत्व होते हैं कि इस पेड़ को औषधियों का पावर हाउस कहा जाता है। इसके सेवन से शरीर में पर्याप्त ऊर्जा मिलती रहती है और ऐसा कोई पोषक तत्व नहीं है जो सहजन में न पाया जाता हो। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए और सहजन में कौन-कौन सी विशेषताएं हैं और सहजन का प्रयोग हम क्यों करें, सहजन में ऐसी क्या बात है कि हम उसको अपने लाइफ में प्रयोग करें और उसमें से कौन-कौन से फ़ायदे होते हैं और किन-किन बीमारियों की रोकथाम में सहजन उपयोगी है और लाभकारी है। तो आप वीडियो को पूरा देखिए और फिर आपको पता चलेगा कि सहजन कितना औषधि गुणों से भरपूर है। जो व्यक्ति स्वस्थ हैं उन्हें अपने स्वस्थ को, स्वास्थ्य को अच्छा बनाए रखने के लिए, उसको हेल्दी बनाए रखने के लिए सहजन का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। और जो जिन व्यक्तियों में किसी प्रकार के रोग दोष हैं उनको सहजन का प्रयोग चालू कर देना चाहिए, क्योंकि सहजन में बहुत से अच्छे दुर्लभ औषधि गुण होते हैं। जिन व्यक्तियों में खून की कमी है, एनीमिया से ग्रसित हैं, वो लोग इस पेड़ का ज़रूर सेवन करें, इनकी पत्तियों को ज़रूर खाएं। हड्डियों को मजबूत बनाने में, गठिया की बीमारी में सहजन का प्रयोग बहुत ज़रूरी है। मस्तिष्क विकारों में और शरीर के सेंट्रल नर्वस सिस्टम को कमज़ोर हो जाने पर आप सहजन का सेवन ज़रूर करें। कुछ दिनों के लगातार सेवन से रीढ़ की हड्डी, तांत्रिका तंत्र की जितनी भी समस्या है सहजन ठीक करने लगता है। नस नाड़ियों की कमजोरी को ख़त्म करता है और जिन्हें अल्जाइमर है, बार बार भूलने की समस्या है, वो भी सहजन की सब्जी का प्रयोग कर सकते हैं। जिन्हें पेट की समस्या है, पेट में गैस बनती है, कब्ज होता है, पेट फूलता है, लीवर की कमजोरी है, गैस्ट्राइटिस है या अल्सरेटिव कोलाइटिस की समस्या है, उन्हें सहजन की पत्तियों की सब्जी बनाकर ज़रूर खाना चाहिए। अगर सब्जी नहीं खा रहे हैं तो उन्हें इनकी पत्तियों का काढ़ा ज़रूर बनाना चाहिए। इस प्रकार से सहजन जो है बहुत ही अच्छा लाभकारी और इन तमाम बीमारियों में की रोकथाम में ये सहायता करता है। सहजन के सेवन से शरीर की का जो ऊर्जा का स्तर है वो बढ़ता है, शरीर को ताकत मिलती है, थकान मिटाता है और फ्री रेडिकल्स को ख़त्म करता है और नई नई कोशिकाओं के निर्माण में सहायता करता है, ऊर्जावान बनाता है, शरीर को बलशाली ताकतवर बनाता है, शरीर को ऊर्जा से लबरेज करता है। इस प्रकार से सहजन जो है ना, हमारी बॉडी की तमाम समस्याओं को दूर करके शरीर को शक्तिशाली बनाता है। सहजन की जड़ का काढ़ा सेंधा नमक व हींग मिलाकर पीने से गाल ब्लैडर की पथरी में आराम मिलता है और वो धीरे धीरे खत्म होती है। मिर्गी के रोगी इसी प्रयोग को कर सकते हैं। सहजन की जड़ का काढ़ा, उसमें पत्तियां और छाल को मिला लें और उसमें थोड़ी सी हींग और सेंधा नमक मिलाकर प्रयोग करने से मिर्गी के रोगियों को भी लाभ मिलता है। इस प्रकार से सहजन जो है इस बीमारी में भी बहुत ही अच्छा काम करता है।
आज जो है सहजन सुपर फ़ूड बन चुका है। ये कितने अनगिनत पोषक तत्वों होने के कारण ये तमाम वैज्ञानिक अनुसंधानों में ये साबित हो चुका है कि सहजन बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बूढ़ों के लिए कितना उपयोगी है। सैकड़ों पोषक तत्व, विटामिन, खनिज, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होने के कारण ये बहुत तेज़ी से लोकप्रिय हो रहा है। इसके प्रयोग से लाखों करोड़ों लोग स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं। तमाम जटिल, असाध्य, भयानक रोगों से लेकर साधारण रोग दोषों को दूर करने में सहजन बहुत ही लाभकारी सिद्ध हो रहा है। अस्थमा होने पर सहजन का सूप बनाकर पीने से अस्थमा के रोगियों को आराम मिलती है। नसनाड़ियों की थकान मिटाने के लिए आप सहजन का प्रयोग कर सकते हैं। आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए, खून की कमी को दूर करने के लिए, हृदय को शक्तिशाली बनाने के लिए, लीवर को हेल्दी रखने के लिए, रक्त को साफ करने के लिए, फेफड़ों के संक्रमण, कफ, खांसी, बलगम को दूर करने के लिए, डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए, आमाशय को को सुचारू रूप से काम करने में मदद करता है। एंजाइम ठीक प्रकार से बनने ये ये ठीक करता है। हार्मोन्स को बैलेंस करने के लिए, सातों धातु को पुष्ट करने के लिए, प्रजनन अंगों को शक्तिशाली बनाने के लिए, हड्डियों की वो मजबूत करने के लिए और हड्डियों का जो क्षय होता है उसे रोकता है। और नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र संबंधी तमाम समस्याओं को दूर करने के लिए, अल्जाइमर, दिमाग में कमजोरी, तनाव, डिप्रेशन को ख़त्म करने के लिए आप सहजन की पत्तियों का प्रयोग ज़रूर करना है। पेट व आंतों को शक्तिशाली बनाने के लिए, आंतों के तमाम जो हानिकारक बैक्टीरिया हैं उनको दूर करने के लिए और पेट के लिए जो हेल्पफुल बैक्टीरिया होते हैं उनको बढ़ाने के लिए आप सहजन की पत्तियों का साग बनाकर ज़रूर खाएं। उल्टी, गैस, अफारा और कब्ज की तमाम समस्याओं को दूर करने के लिए सहजन का प्रयोग बहुत ही लाभकारी है। बालों में चमक लाने के लिए और बालों को हेल्दी और उनको उनके बढ़ाने के लिए और उनकी जो झड़ रहे बालों को रोकथाम के लिए आप सहजन की पत्तियों को ज़रूर इस्तेमाल करें। चेहरे को कांतिवान बनाने के लिए, किडनी, मूत्र विकार में लाभ पाने के लिए और सेक्स संबंधी तमाम समस्याओं को दूर करने के लिए आप सहजन का प्रयोग कर सकते हैं। सहजन बहुत ही अच्छा है और सहजन का प्रयोग ज़रूर करें। इस संबंध में ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. जय हिंद।